हेलो दोस्तों, एक बार फिर से आप सभी का स्वागत है BEST IN MARKET के एक और नए वीडियो पे। तो दोस्तों, अगर अभी तक आपने हमारे चैनल को सब्सक्राइब नहीं किया है तो याद से सब्सक्राइब कर लीजिएगा। वहीं आप चाहो तो हमारी पुरानी वीडियोस को भी एक बार चेक कर सकते हो। दोस्तों, आज की इस वीडियो में हम लोग बात करने वाले हैं WIPRO शेयर के ऊपर, जो अभी करीब करीब आपको फाइव हंड्रेड सिक्सटी वन रुपीज़ के आसपास देखने को मिल रहा होगा। अभी के समय में दोस्तों इस स्टॉक में आपको काफी अच्छी खासी करेक्शन देखने को मिल रही है। अगर मैं पिछले छह महीने की बात करूँ तो आपको लगभग लगभग आठ परसेंट की करेक्शन इस स्टॉक में देखने को मिल रही है। वहीं दोस्तों अगर हम लोग विप्रो एडीआर की बात करें, मतलब विप्रो का जो शेयर यूएस स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है उसकी बात करें तो उसमें भी आपको काफी ज्यादा करेक्शन देखने को मिल रही है। वहीं अगर साल भर के अंदर की बात करें तो विप्रो के एडीआर में आपको लगभग लगभग पच्चीस परसेंट की गिरावट देखने को मिल रही है। तो दोस्तों इतनी ज्यादा करेक्शन देख करके आपके दिमाग में ये सवाल जरूर उठ रहा होगा कि क्या आपको इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री बनाने के बारे में प्लान करना चाहिए, या इवन इस स्टॉक में आपने ऑलरेडी पोजीशन बना रखी है तो आपके दिमाग में ये चल रहा होगा कि क्या हमें इस स्टॉक से एग्जिट कर लेना चाहिए। तो दोस्तों इस वीडियो में अंत तक बने रहिए, हम लोग proper buying level, proper target और प्रॉपर स्टॉप लॉसेस के बारे में इस वीडियो में डिस्कस करने वाले हैं। और वहीं दोस्तों इस वीडियो में मैं कोशिश करूंगा कि आपके सारे डाउट्स विप्रो से रिलेटेड जितने भी हैं उनको क्लियर कर सकूं, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट बच जाता है तो आप मुझे वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं जल्द से जल्द आपके कमेंट्स के रिप्लाई देने की कोशिश करूंगा। अब दोस्तों हम लोग स्टॉक मार्केट क्रैश के बाद से अगर विप्रो के शेयर को देखते हैं तो आप इसमें देख सकते हो कि नॉन स्टॉप हमें एक अपवर्ड रैली देखने को मिली है और ये रैली हमें काफी लंबे समय तक कंटिन्यू होते हुए देखने को मिली। लेकिन अभी के समय में अगर आप विप्रो के वीकली चार्ट को देखते हो तो इसमें आपको डबल टॉप का पैटर्न फॉर्म होते हुए देखने को मिल रहा होगा। वहीं आपको यहाँ पर एक ग्रीन कलर का टिक भी दिखाई दे रहा होगा और कई सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स भी मैंने मार्क करके रखे हैं। तो इन सारे लेवल्स को जानने के लिए और पूरी एनालिसिस को समझने के लिए वीडियो को हो सके तो अंत तक जरूर देखिएगा। इस वीडियो में दोस्तों आपके जितने भी डाउट्स हैं विप्रो से रिलेटेड मैं उन सभी को क्लियर करने की कोशिश करूंगा। लेकिन उससे पहले जो नए इन्वेस्टर्स हैं, जो नई प्लानिंग कर रहे हैं विप्रो में इन्वेस्टमेंट बनाने की, उनके लिए मैं विप्रो की थोड़ी सी फंडामेंटल एनालिसिस शेयर करना चाहता हूं, तो एक बार आप उस पार्ट को भी जरूर से देख सकते हो। अब दोस्तों जैसे कि आपको पता ही होगा कि विप्रो आईटी सेक्टर का एक स्टॉक है और इसके मार्केट कैप की बात करें तो तीन लाख करोड़ का मार्केट कैप आपको देखने को मिल रहा है। वही कंपनी के ऊपर डेप्ट की बात करें तो तेरह हजार करोड़ का डेप्ट है। वही कंपनी के प्रॉफिट की बात करें तो बारह हजार करोड़ का प्रॉफिट है। तो यहाँ पर आप क्लियरली देख करके समझ सकते हो कि जो कंपनी के ऊपर डेप्ट है वो बिल्कुल भी ना के बराबर है। और वहीं अगर हम प्रमोटर होल्डिंग की बात करें तो आपको तिहत्तर परसेंट की प्रमोटर होल्डिंग विप्रो के स्टॉक में देखने को मिल रही है। अब दोस्तों अगर विप्रो के चार्ट पर हम नजर डालते हैं तो मार्केट क्रैश के बाद से आपको इसमें एक नॉन स्टॉप रैली देखने को मिली है और ये रैली क्या इसी तरह कंटिन्यू और भी आगे फ्यूचर में होगी या अभी के समय में जो मार्केट प्रेशर बना हुआ है क्या इसी तरह से ये लगातार नीचे की तरफ और इसे धकेलता जाएगा। आपको जैसे कि पता ही होगा कि विप्रो का जो एडीआर है जो यूएस स्टॉक मार्केट में लिस्टेड है उसमें भी आपको इसी तरह का करेक्शन देखने को मिल रहा है। और दोस्तों वहां पर जो करेक्शन आपको देखने को मिला है वो लगभग लगभग पच्चीस का करेक्शन है और 25 परसेंट का करेक्शन काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट मायने रखता है किसी भी स्टॉक में लॉन्ग टर्म बने रहने के लिए। और वहीं दोस्तों अगर इसके चार्ट को आप ध्यान से देखते हो तो आपको इसमें डबल टॉप का पैटर्न फॉर्म होते हुए देखने को मिल रहा होगा और यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा जो नेकलाइन है स्टॉक की वो ऑलरेडी ब्रेक हो चुकी है और जिसकी वजह से आपको इस स्टॉक में और भी ज़्यादा फॉल देखने को मिल रहा है। अब ये नेकलाइन कैसे फॉर्म हो रही है, ये थोड़ी सी टेक्निकल चीज़ है। आपको अगर ये पैटर्न पता होगा तो आप क्लियरली देख सकते हो कि जो नेकलाइन होती है अगर उसके नीचे हमारा स्टॉक निकल जाता है तो उसमें काफ़ी शार्प फॉल हमें देखने को मिलता है। अब दोस्तों इस स्टॉक में मैं अपना पर्सनल व्यू बताऊँ तो मैंने इस स्टॉक में करीब करीब दो सौ बारह रुपए के पास एंट्री बनाई थी और उसके बाद से जो मेरा प्रॉफिट बुकिंग पॉइंट है वो यहाँ पर आप जो टिक मार्क देख रहे हो यहाँ पर मैंने प्रॉफिट बुक किया है। अब दोस्तों यहाँ पर प्रॉफिट बुक करने का भी बड़ा सिंपल सा रीजन था मेरा, वो भी मैं आगे वीडियो में आपको बताऊँगा। अब दोस्तों ये जो प्रॉफिट बुकिंग मैंने की थी ये लगभग लगभग साढ़े छह सौ रुपए के पास में बुकिंग की है और वहीं दोस्तों अगर मैं अपने गेन्स की बात करूँ तो मुझे लगभग लगभग टू हंड्रेड परसेंट का गेन इस स्टॉक में ऑलरेडी हो चुका था और इस वजह से मैं चार्ट के पैटर्न को भी रीड करता रहता हूँ और इसी वजह से मैंने इस स्टॉक में से एग्जिट प्लान कर लिया था और अभी के समय में मेरे एग्जिट पॉइंट से काफी ज्यादा स्टॉक नीचे आ चुका है, लेकिन फिर से मैं इस स्टॉक में वापस से एंट्री बनाऊँगा और किस पॉइंट पर एंट्री बनाऊँगा वो भी मैं आपके साथ शेयर करूँगा। अब अगर आप ध्यान से देखोगे तो मैं फिबोनाची का बहुत ज्यादा यूज करता हूँ। अगर आप लोएस्ट पॉइंट यहाँ पर देख सकते हो, जो लोएस्ट पॉइंट है हमारा, इस पॉइंट से हाईएस्ट पॉइंट को भी कनेक्ट करते हो तो आपको चार्ट्स पर जो भी चीजें दिखाई देंगी अब उनको देख करके आप हैरान होने वाले हो। ये चीज ध्यान रखना दोस्तों, हम लोग वीकली चार्ट पर एनालिसिस कर रहे हैं तो वीकली चार्ट पर आपको क्लियरली जो चीजें बनती हुई दिख रही हैं वो लॉन्ग टर्म के लिए ही होंगी। अब दोस्तों अगर आप देखो जो हमारा स्विंग लो था, यहाँ से हमने जितने भी आपके फिबोनाची के लेवल्स हैं उन्हीं पॉइंट्स पे हमारे स्टॉक ने रेजिस्टेंस लिया है। अब अगर हम लोग देखें यहाँ पर टू सेवेंटी नाइन रुपीज के पास, यहाँ पर आपको देखने को मिल रहा होगा कंसोलिडेशन। फिर हम लोग थ्री सेवेंटी फाइव रुपीज के पास देखते हैं, यहाँ पर आपको रेजिस्टेंस देखने को मिला। फिर हम लोग फोर फोर्टी टू रुपीज के पास देखते हैं, यहाँ पर आपको रेजिस्टेंस देखने को मिला इस स्टॉक में। फाइव हंड्रेड नाइन रुपीज के पास देखते हैं तो यहाँ पर आपको एक रेड कैंडल दिख रही होगी। इसके बाद फाइव नाइनटी वन की बात करें तो यहाँ पर भी आपको एक रेड कैंडल देखने को मिल रही होगी। तो ये देख करके आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा कि फिबोनाची का लेवल कितना ज्यादा इंपॉर्टेंस रखता है हमारे लिए और इसी का यूज करके मैंने इस पॉइंट पर प्रॉफिट बुकिंग की थी। अब वो मैं आपको समझाता हूँ डेली टाइम फ्रेम के चार्ट पर ले जाकर के। अब दोस्तों आप जैसे कि देख सकते हो कि ये स्टॉक सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज के आसपास हाई मार के ऑलरेडी आ चुका है और जो मैंने इस स्टॉक से एग्जिट किया था वो करीब करीब इस पॉइंट पे एग्जिट किया था जो लगभग लगभग सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज का लेवल है। अब इस जगह पर मैंने कैसे एग्जिट प्लान किया था मैं आपको वो भी समझा देता हूँ। अब दोस्तों यहाँ पर आप देख सकते हो कि फिबोनाची का लेवल मैंने ऑलरेडी ड्रॉ करके रखा है और ये हमारे हाई से लेकर के हमें यहाँ पर जो स्विंग देखने को मिला था उस पॉइंट तक का फिबोनाची लेवल है। और दोस्तों मैं जब इस फिबोनाची लेवल को देख रहा था तो यहाँ पर थर्टी एट परसेंट का जो रिट्रेसमेंट है वो लगभग लगभग सिक्स फिफ्टी सिक्स रुपीज के आसपास निकल के आ रहा था और कंटिन्यूअसली मैं इसी जगह पर इस स्टॉक को रेजिस्टेंस लेते हुए देख रहा था क्योंकि मुझे ऐसा लग रहा था कि ये स्टॉक यहीं से नीचे फॉल हो सकता है, लेकिन इसके बाद भी ये स्टॉक यहाँ से ऊपर गया और ऊपर जाने के बाद वापस अपने प्रीवियस हाई के आसपास रेजिस्टेंस लेकर के फिर से इसमें एक काफ़ी अच्छा खासा डाउनफॉल आ गया। तो यहाँ तक तो दोस्तों आपको ये समझ में आ गया होगा कि कैसे प्रॉफिट बुकिंग की जाती है और कोई भी स्टॉक में आपको बहुत ज़्यादा लॉन्ग टर्म के लिए बने रहने की जरूरत नहीं है। अगर किसी स्टॉक में आपको प्रेशर कंटिन्यू होते हुए देखने को मिल रहा है तो आप चाहो तो उस स्टॉक में से अपना प्रॉफिट लेकर के निकल सकते हो और अगर वो स्टॉक नीचे जाते हुए आपको देखने को मिलता है तब आप नीचे के लेवल से बाइंग करके फिर से एक रिवर्सल का वेट कर सकते हो। तो जो आपके बीच में गेन्स होते हैं वो भी लूज नहीं होंगे और दोबारा से आपके नए प्रॉफिट जनरेट होना स्टार्ट हो जाएंगे। इसके लिए थोड़ा सा टाइम लगता है, लेकिन फिर भी जो बेस्ट बाइंग लेवल होते हैं वो काफ़ी इंपॉर्टेंट होते हैं। तो दोस्तों अभी के समय में ये स्टॉक लगभग लगभग पाँच सौ साठ रुपए के आसपास आ चुका है और जिन लोगों ने इसमें अपनी पुरानी पोजीशंस बना रखी है उनके लिए दो बहुत इंपॉर्टेंट चीज़ है। पहली इंपॉर्टेंट चीज़ ये है कि अगर आपको लगता है कि आपकी क्वांटिटी ज़्यादा है तब आप चाहो तो इस पॉइंट पर प्रॉफिट बुक कर सकते हो और नीचे के लेवल पर से वापस बाइंग कर सकते हो। लेकिन अगर आपको लगता है कि आपकी क्वांटिटी कम है और नीचे आने पर आप एवरेज कर पाओगे तब आप चाहो तो मेरे बेस्ट बाइंग लेवल्स को क्लियरली फॉलो कर सकते हो। और वहीं दोस्तों जो नए इन्वेस्टर्स हैं जिनको इस स्टॉक में नई पोजीशन बनानी है उनके लिए भी काफी सारे इंपॉर्टेंट लेवल्स बताने वाला हूं, तो आप बहुत ध्यान से आगे की वीडियो को देखिएगा। अब दोस्तों अगर आप इस स्टॉक में फ्रेश एंट्री बनाना चाहते हो या एवरेज करना चाहते हो तो आपके लिए दो लेवल बहुत ज्यादा इंपॉर्टेंट निकल के आ रहे हैं, जहां पर आप चाहो तो बाइंग पोजीशन भी बना सकते हो और चाहो तो अपने स्टॉक्स में एवरेज पोजीशन भी कर सकते हो। मतलब अगर आपने ऊपर कहीं बाय कर लिया है तो आप एवरेज कर सकते हो। अब दोस्तों ये जो लेवल निकल के आ रहा है वो एक्चुअली लेवल नहीं एक रेंज है और दोस्तों ये रेंज हमें फॉर्म होते हुए देखने को मिलेगी फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज से लेकर के फोर हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज के बीच में। लेकिन यहाँ पर आप एक चीज ध्यान रखिएगा कि फोर नाइन्टी फाइव रुपीज के नीचे आपको एंट्री नहीं बनानी है। ये वाला जोन है, इस जोन के अंदर हम लोग बाइंग करने के बारे में प्लान कर रहे हैं और दोस्तों ये हमारा बेस्ट बाइंग जोन होने वाला है, इसीलिए मैं आपके साथ शेयर कर दे रहा हूँ। और वहीं दोस्तों अगर आपने इस जोन में एंट्री बना ली है, सपोज कि आपने इस जोन में कहीं पर एंट्री बना ली है, तो आपको एक चीज ध्यान रखना है कि जो आपके स्टॉप लॉसेस होने चाहिए वो काफी ज्यादा स्ट्रिक्ट होने चाहिए। और यहाँ पर आप देख सकते हो कि मैंने एक ब्लू कलर की लाइन मार्क करके रखी है और यही हमारा एग्जैक्ट स्टॉप लॉस होना चाहिए। तो दोस्तों अगर आप फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज से लेकर के फोर हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज के बीच में पोजीशन बना रहे हैं तो जो आपके लिए स्टॉप लॉस हमारा विप्रो के स्टॉक में निकल के आ रहा है और इवन आपने अगर पुरानी पोजीशन भी बना रखी है तो जो आपके लिए स्टॉप लॉस निकल के आ रहा है वो आ रहा है फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज के नीचे का। तो याद रखिएगा फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज में थोड़ा सा बफर देकर के स्टॉप लॉस लगाइएगा, मतलब फोर हंड्रेड फोर्टी फाइव रुपीज का आप स्टॉप लॉस चाहो तो लगा सकते हो, क्योंकि फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज से लेकर के फोर हंड्रेड फोर्टी फाइव रुपीज के बीच में हम लोग पांच पॉइंट का बफर दे सकते हैं। तो इसलिए अगर आपको ये स्टॉक फोर हंड्रेड फोर्टी नाइन रुपीज के नीचे निकलते हुए देखने को मिलता है और रिवर्सल के कोई साइन नहीं दिखाता है तो आप इस स्टॉक में से एग्जिट प्लान कर सकते हो। और ये दोस्तों उन लोगों के लिए भी है जो लोग इस स्टॉक में लॉन्ग टर्म के लिए पोजीशंस बना रखे हैं। लेकिन अगर ऐसा होता है कि इनकेस ये स्टॉक वापस ऊपर जाना स्टार्ट कर देता है तब हमें कहाँ पर एंट्री बनानी है। तो दोस्तों एक चीज आप क्लियरली नोट करके रख लीजिए कि अगर विप्रो का स्टॉक आपको इस वाली रेड लाइन के ऊपर जाते हुए देखने को मिलता है तभी आपको इस स्टॉक में वापस से एंट्री बनानी है, अदरवाइज आप चाहो तो नीचे के बताए हुए लेवल्स पर एंट्री बना सकते हो। अब दोस्तों अगर इस लेवल की बात करें तो अगर विप्रो का स्टॉक आपको सिक्स हंड्रेड टू रुपीज के ऊपर निकलता हुआ देखने को मिलता है तभी आपको इस स्टॉक में एंट्री बनानी है। अब सिक्स हंड्रेड टू रुपीज का लेवल का इंपॉर्टेंस क्या है ये समझ लो। आपको यहाँ पर सिक्स हंड्रेड टू रुपीज़ के ऊपर कैंडल क्लोज होते हुए देखने को मिलनी चाहिए और ये डेली टाइम फ्रेम की कैंडल होनी चाहिए। ये चीज़ ध्यान रखिएगा, जो कैंडल होनी चाहिए वो डेली टाइम फ्रेम की कैंडल होनी चाहिए और जो इसकी क्लोजिंग पॉइंट होना चाहिए ये सिक्स हंड्रेड टू रुपीज़ के ऊपर का होना चाहिए। और नेक्स्ट डे कब एंट्री बनाना, जब ये इस, इस कैंडल का हाई ब्रेक हो जाए तब आपको उसी पॉइंट पर एंट्री बनाना है। तो यहाँ पर आपके लिए क्लियरली जो लेवल निकल के आ रहा है वो सिक्स हंड्रेड टू रुपीज़ का आ रहा है। और अगर दोस्तों आप सिक्स हंड्रेड टू रुपीज़ पर एंट्री बनाते हो तो जो आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए वो इस रेंज के अंदर होना चाहिए, मतलब फाइव हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़ से लेकर के फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के बीच का आपका स्टॉप लॉस होना चाहिए। तो इस स्टॉप लॉस को आप लोग काफ़ी स्ट्रिक्टली फॉलो कीजिएगा। लेकिन विप्रो के स्टॉक में एंट्री बनाने से पहले एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि मार्केट में जो वॉलेटिलिटी होने वाली है वो काफ़ी ज़्यादा वॉलेटाइल होने वाला है मार्केट। और ये चीज़ अपने माइंड से बिल्कुल निकाल दीजिएगा कि जिस तरह के रिटर्न्स आपको दो हज़ार इक्कीस में देखने को मिले हैं वैसे रिटर्न्स आपको दो हज़ार बाईस में कंटिन्यू होते हुए मिलेंगे। तो यहाँ तक तो दोस्तों बात हो गई एंट्री पॉइंट के, स्टॉप लॉसेस के। लेकिन हमारे लिए एक और इंपॉर्टेंट चीज़ होती है और वो होता है हमारा टारगेट। अब दोस्तों इस स्टॉक में जो पैटर्न फॉर्म हो रहा है, जो सपोर्ट एंड रेजिस्टेंस फॉर्म हो रहा है, उसके हिसाब से एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो आपका इमीडिएट बेसिस पे टारगेट होना चाहिए वो केवल और केवल इस पॉइंट का होना चाहिए। और जो इस स्टॉक से हम लोग फर्स्ट टारगेट एक्सपेक्ट कर सकते हैं वो कर सकते हैं सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास। तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा कि सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ तक आपको वेट नहीं करना है। आप चाहो तो जैसे ही ये स्टॉक सेवन हंड्रेड से लेकर के सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास आपको देखने को मिले, आप चाहो तो अपने प्रॉफिट को इस स्टॉक में से बुक करना स्टार्ट कर सकते हो, या तो फिर अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल कराना स्टार्ट कर सकते हो। अब स्टॉप लॉस कैसे ट्रेल कराना है तो आप देख सकते हो कि यहाँ पर मैंने ऑलरेडी जो लेवल बना के रखा है, आप चाहो तो एंट्री बनाने के बाद जैसे ही इस जोन में एंटर होते हो तो आप अपने स्टॉप लॉसेस को सिक्स हंड्रेड फिफ्टी रुपीज़ पर ला सकते हो। और जैसे ही ये स्टॉक सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ का लेवल क्रॉस करके और ऊपर निकलता है तो आप अपने स्टॉप लॉसेस को ट्रेल करा करके सेवन हंड्रेड रुपीज़ पे ला सकते हो, जिससे आपके प्रॉफिट्स सेव होते जाएंगे। और अगर इस स्टॉक में गिरावट आती है तो आप अपने आप इस स्टॉक में से एग्जिट हो जाओगे। दोस्तों हमारे लिए सबसे ज्यादा इंपॉर्टेंट इस स्टॉक में ये होने वाला है कि हम लोग जो प्रॉफिट्स हैं उनको बुक करके अपने घर ले जा सके। आप भले छोटा प्रॉफिट ले जाओ लेकिन इस स्टॉक से प्रॉफिट लेकर जाओ, हमारे लिए सबसे इंपॉर्टेंट चीज अभी के समय में यही है। तो इसलिए क्लियरली एक बार शॉर्ट में मैं आपको बता देता हूँ कि जो आपको इस स्टॉक में एंट्री बनानी है वो केवल और केवल इस लेवल के ब्रेक होने के बाद ही बनानी है। और वहीं दोस्तों जो आपके टारगेट होने चाहिए वो लगभग लगभग इस पॉइंट के आसपास का टारगेट होना चाहिए। लेकिन अगर दोस्तों ये स्टॉक ऊपर ना जाकर के नीचे जाता है तब हमारे लिए जो बेस्ट बाइंग जोन होगा इस स्टॉक में वो इस वाले लेवल पर होगा और इस पॉइंट पर हमें एंट्री बनाने के बारे में प्लान करना है। वहीं दोस्तों जो हमारे स्टॉप लॉसेस होंगे वो इस वाले लेवल पर होंगे जिन्हें आपको बहुत स्ट्रिक्टली फॉलो करना है। वहीं दोस्तों इस स्टॉक में इमीडिएट बेसिस पे टारगेट की बात करूं तो अगर आप इस पॉइंट पर एंट्री बना रहे हो यहाँ पर, तो जो आपका फर्स्ट टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए इस वाले पॉइंट के पास, मतलब लगभग छह सौ रुपए के पास में। और फिर जो आपका सेकंड टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए लगभग इस पॉइंट के पास, मतलब सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के पास में। और वहीं दोस्तों अगर आप यहाँ पर एंट्री बना रहे हो तो एक चीज़ ध्यान रखिएगा, जो आपका टारगेट होना चाहिए वो होना चाहिए पहला टारगेट सेवन हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ के आसपास। और वहीं जो आपके स्टॉप लॉसेस होने चाहिए वो इस वाले लेवल पर होने चाहिए, मतलब फाइव हंड्रेड फोर्टी फोर रुपीज़ से लेकर के फाइव हंड्रेड ट्वेंटी फाइव रुपीज़ की रेंज का।
आई होप यहाँ तक आपको क्लियरली समझ में आ गया होगा, क्योंकि ये स्टॉक में अगर जो गिरावट होगी वो कुछ इस तरह की आपको देखने को मिल सकती है। थोड़ा टाइम आपको ये स्टॉक इस रेंज के अंदर बिताते हुए दिख सकता है और हो सकता है कि अगर इस रेंज को नीचे की तरफ ब्रेक करे तो काफी फास्ट मोमेंटम आपको देखने को मिले। और वहीं दोस्तों इस स्टॉक में जो रिवर्सल पॉइंट्स बन के आ रहे हैं वो फोर हंड्रेड नाइन्टी फाइव रुपीज़ के आसपास बनकर आ रहे हैं, तो हो सकता है कि फोर नाइन्टी फाइव रुपीज़ के पास ये रिवर्सल ले, या तो इवन ऐसा भी हो सकता है कि ये स्टॉक इस रेंज के अंदर आकर के फिर रिवर्सल दिखाना स्टार्ट करे। तो इसीलिए अगर आप यहाँ पर एंट्री बना रहे हैं तो भी आपके लिए जो टारगेट होने चाहिए वो फिक्स टारगेट होने चाहिए, और इवन अगर आप यहाँ पर भी एंट्री बना रहे हैं तो भी जो आपके टारगेट होने चाहिए वो फिक्स होने चाहिए। आई होप इस वीडियो में बताई गई चीज़ें आपको क्लियरली समझ में आई होंगी, लेकिन फिर भी अगर आपका कोई डाउट है या आपके कोई क्वेश्चन है तो आप मुझे वीडियो के नीचे कमेंट सेक्शन में पूछ सकते हो। मैं कोशिश करूंगा कि आपके हर एक कमेंट का आंसर दूं। और अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो वीडियो को लाइक कीजिएगा, अपने दोस्तों के साथ शेयर कीजिएगा, और अगर हमारे चैनल पर नए हैं तो चैनल को सब्सक्राइब कीजिएगा। फिर मिलूंगा एक और ऐसी वीडियो लेकर, तब तक के लिए धन्यवाद।